हलो दोस्तों कैसे हो मैं आभित खान आई टी वर्ल कम्पूटर सेंटर के यूटूब चैनल पर आप सभी का श्वागत करता हूं आज मैं आपको बताने जा रहा हूं अगरी जो हाल ही में सीपी सीटी का एक्जाम हुआ है बाइस फरवरी दोहजादी सिप्ट फर्ष्ट की मैथ्स एंड रिजनिंग की एनालाइसिस करवागा चलते हैं पहले मैथ्स पार्ट पर पहला कुस्यन है एक दुकानदार ने पैतालीस रुपए प्रतिकलो की दर्से तीस कलो गहुं खरीदा उसने कुल मात्रा का 40% पचास प्रतिकलो की दर्से बेचा 25% समगर लाब अर्जित करने के लिए उसे प्रतिकलो लगभग किस कीमत पर सेस मात्रा में बेचना हुआ देखो लगभग मान उसने पूचा है और यह एक्जेक्ट मान नहीं पूचा है तो अपन देखो पहले तो प्रतिकलो की दर से 30 को लोग हों करीदा है तो टोटल रुपाई कितने खाच हुए उसके तो टोटल कितने होगे 45 इंटू 30 तो यह हो जागा 45 तिया 135 तेरह सो पचास रुपाई के उसने खरीदे थे अब उसको लाब कितना कमाना है पूरे पर 25% यानि इसका एक बटे चार लाब कमाना है यानि इसका एक बटे चार तो टेरे सो पर देखो लाब कितना होगा फिर इसका लाब के लिए उसको कितने का भीचना पड़ेगा टूटल तो लाब होना चाहिए लाब का 25% 25 वटे 100 यानि यह होता है 1 वटे 4 25 25 वटे 100 4 का इसमें भाग दे दू 4-3-12-4-12 और 3-3-4-7-8-2 और 20 हुगा है 337.5 यानि 137.5 इतना और जूड कि टूटल रुपए इसको कितनी कमाने है टूटल रस की बात करें तो अपन को कितनी कमाना है 350 प्लस 337.5 यह हो जाएंगे 1687.5 यानि इतने रुपए का इसको बेचना है अब देखो उसने बेचा के सहसाब से है पहले तो उसने कुल मात्रा का 40% 50 प्रत्कलो की दर से बीच है यानि 40% कुल मात्रा कितनी थी 30 अब 30 का 40% क्या होता देखो मैंने पहले भी बताया है कि इस तरीके से अगर कोई संख्या लिखी हो तो इसका 10% एक पॉइंट के बाद लगा दो और अगर 1% निकालना हो तो दो अंक के बाद लगा दो तो अगर 40% निकालना मुझे अब 600 रुपई तो उसने कमा लिए अब उसको अभी कमाने कितने है देखो 600 यानि 187 रुपई कमाने है अभी उसको 600 रुपई तो मिल गए टोटल रुपई इतने लेने है तो अभी 600 अगर घटा दू इसमें से तो कितने बचेगा 1687 माइनस 600 लिकल टू यानि इतने रुपई अभी उसको कमाने है तो अब उसके पास कितना गयहूं बचा देखो पहले कितना था पहले उसके पास अब उसके पास कितना बचा देखो 12 किलो यह होगा अब 18 किलो बचा अब 18 किलो को उसने 18 गलो 18 केजी उसको बेशना है और रुपाई कितने कमाने 1887 तो 1887 में अपन 1818 का भाग दी दो अब साथ है भागन टूटे की बिंदी तो कितना हो जाएगा लगबग अगर 8080 होता रुपाई 1080 होता आगा है तो टोटल 60 सही आ जाता है लेकिन साथ ज्याधा है या लगवक उसने पहले भी कहा है तो कुन सा option हो जाएगा 60 option तो दिखते हैं ये चोता option इसका सही हो जाएगा तो दोस्तों अगले कुश्चतों पर सलते हैं एक 320 मीटर लंबी रेल गाड़ी एक खंबे को 50 सेकेंड में पार कर लेती है, रेल गाड़ी की गती कितनी है, देखो इसके लिए एक ही सुत्र चाल बराबर दूरी बेटी समय, यानि speed is equal to distance upon time, तो अपन को निकालना क्या है? speed निकाला देखो, मीटर सेकंड, एक आई दी है सेकंड में और मीटर सेकंड में ही ओफसन है, तो बहुत सरल है, फिर तो speed is equal to distance कितनी है? 320 upon time कितना है? 50, 0 से 0, 5 का भाग दोगे, तो 5 के 30, 2 बचा, तो 5 के 20, तो क्या हो जागा? 6.4 मीटर पर सेकंड, एक आई भी चेंज नहीं क हो जाएगा? 4 option हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, next question पर चलते हैं, अगला question है, banking सब्द के अच्छरों को, यह है, banking सब्द के अच्छरों को कितने अलग तरीके से व्यवस्तित किया जा सकता है? इसमें पहले अपन को यह देखना होता है, कि इसमें कितने अच्छर है, तो लिखेंगे, factorial 7, upon, देखो, इसमें फिर क्या है, जो अच्छा repeat होता है, उसको count करते हैं, देखो, n को दो बार repeat होता है, वो नीचे आयता है, तो factorial 2, तूपर लिखना है, 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1, upon, क्या हो जाएगा, factorial 2 कमान, क्या हो जाएगा, 2 into 1, अब 2 से यह कट जाएगा, अब क्या हो जाएगा, 4, 3, 12, 12, 50, 60, छकनक 36 into 7, तो 36 into 7 किन्दा मान हो जाएगा, 37 into 7, देखें, 37, यानि 360 into 7, तो क्या हो जाएगा, 0 सच्छा की वालिस की दो, हसल की 4, 7, 21, 4, 25, यानि 2520 अपना answer हो जाएगा, ठीक दोस्तों, अगले फिसन पर चलते हैं, अब इसका यह दे यानि 4th option अपना सही होगा, ठीके दोस्तों, next question पर चलते हैं, अगला question है, यह दिये होगा है, निम लिकित समीकरणों प्रस्चिन की स्थान पर अनमानेत वान क्या आएगा, देखो इसमें क्या है, exact one नहीं निकालना होता है, यहाँ पर क्या है, exact one नहीं निकालना, अनमाने तो 339, अब उनको पता कि 324, 324, 18 का इसकर होता है, ठीके, और 19 का इसकर होता है, यह किसका होता है, 19 का, तो 349 को या तो 18 मालूम है, या फिर 19 मालूम, कहीं लिखा हुआ है, 349 into 25, यह कोष्टक में, और भागत 30, तो पहले तो अपन को कोष्टक को solve करना होता है, तो क्या ल इसको 18 into 25, ठीके, अब जो भाग का चिन हटेगा, तो नीचे जाएगा, तो एक वटे 30, तो इसको पाट दूम में, पांच हके 30, बाचम 25, 6 से 6 तिया 18, तो कितना हो जाएगा, 15 यह लगभग में पूचा है, तो 15 ही दिया है, तो यह हो जाएगा, लगभग में थोड़ा कम यह बढ़ होता, पॉइंट में यह होता, तो वो अंसर हो जाता, तो कौनसा अंसर हो जाएगा, इसका 15 अंसर, ठीके दूस्तों, अगले कुस्टन पर चलते हैं, नेक्स्ट कुस्टन है अबना, कॉलेज में चात्रों की, कॉलेज में चात्रों की कुल संख्या में से, 12% खेल में रुची रखते हैं, चात्रों की कुल संख्या में से, 10% गायन में रुची रखते हैं, से इस पंदे चात्रों की किसी भी गती में रुची नहीं है, कॉलेज में चात्रों की कुल संख्या रहती है, तो 100% में जो चीज है exactly वो है, अब उसमें से क्या कहा है, उसने कॉलेज में चात्रों की कुल संख्या में से 12% खेल में रुची रखते हैं, कितना 12% खेल में चले ग मैं सोचूं कि इसको मुझे तीन वटे चार को परसेंट बनाना है जब मुझे परसेंट का चिन लगाना होता है तो क्या करते हैं सो का गुणा कर देते हैं और परसेंट का चिन लग जाता है यह रहता है तो चार से इसको काटूंगा तो क्या हो जाएगा पचीस यानि पचीस स три जानते हैं रगी तो यह रहां 45 फरसेंट हो老師 सभी लोग जानते हां इसको कि टीन Воट-चार को 25 बोलते हैं तो 70% यह हो गया किसमें हुआं होगए तो यह रहा 75% हो गया आप इसका देखो आगे दिया हुआ है 10% का आयन में प्लस 10% का आयन में हो गया तो टूटल कितना हो गया 12, 10, 22 और 75 टूटल 97 परसेंट तो अब 6 कितना बचा 15 चात्र अब यसी परसेंट में देखें तो अपन कितना बचा 3% तो जो टूटल चात्र है उसका 3 वटे 100 यानि 3% ही कितना होगा 15 होगा तो 3 से इसको काड़ तो 3 पंजे 15 तो टूटल चात्र कितने बुझाएंगे 500 ठीके दोस्तों इस तरीके से अपन निकाल सकते हैं तीन वटे 4 पिचात्र परसेंट होता है या आपको पता होना चीजिए ठीके तो आपको निकालना पड़ेगा नेक्स्ट कुस्टन पर चलते हैं एक विरत की परिदी एक आयत के परिमाप से दुगनी है विरत का चेतरपल 45 पर सेंटीमीटर स्क्वेर है या आयत की लंबाई 40 है तो आयत का चेतरपल कितना होगा देखो विरत की परिदी एक आयत के परिमाप से दुगनी है और विरत का चेतरपल एतना है तो पहले विरत की परिदी निकालना तो विरत का चेतरपल क्या होता है पाई आर इस्वेर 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 इस्वे च्वालीज दो से इसको पाड़ दो में दो दो नी दो दो नी 4 दूपंजे 10 दो दो नी 4 दो साथ दो अब बचेगा mighty 750 के साथ चे वाम गए है कंग कुए अगर परेदी की वात कर रहे तक हो दो ब flattering परदी होती है, पेरमीटर 2 πाई आ, तो 2 इंटू 22 बटे 7 इंटू, और क्या हो जाएगा, 42, 7 से 7 6 के 42, अब 6 दूनी 12, 12 इंटू 22, तो पेरमीटर टोटल कितना हो जाएगा, यहां से 6 दूनी 12, 12 जाएगी, दो सो बीस और चबालीस, तो 264, ठीक है, न हो जाएगा, 264, यह क् विरत की परदी आगे, उसमें कुछन में कहा था, कि विरत की परदी आयत के परिमाफ से कितनी है, दूनी है, आयत के परिमाफ से दूनी है, देखो, दूनी है यानि अगर जो यह परिदी दूनी है, तो परिमाफ क्या होगा, परिमाफ, आयत का जो परिमाफ है, वो क्या जाएगा 100 का 200 का 100 चौशाट का बतीस यह क्या आप देखो इसमें लंबाई आयत का प्रेमाप क्या होता है दो बार लंबाई का एड प्लस दो बार चोड़ाई के तो लंबाई के तो 2L प्लस भी होता है 2L प्लस 2B ऐसे होता है यानि 132 होगा यह तो L का मतलब 40 दिया है तो 40 दो नहीं 80 हो जाएगा एकना हो जाएगा 80 तो 2B इकल टू 132 माइनस 80 यानि B इकल टू कितना हो जाएगा 52 यानि 26 यह क्या आ गई अपनी इसकी चोड़ाई आ गई आयत की चोड़ाई हूँ इसमें थोड़ी प्राव्लम्स आ रही है तो यह कितना हो जाएगा देखो 40 इंटू 26 तो 26 दूनी बावन 24 के 104 एक जीरो आ जाई तो सेंटीमीटर इसका कितना आंसर हो जाएगा 1040 सेंटीमीटर इसका ठीके दूस्तों अगले कुस्तन पर चलते है नेक्स्ट कुस्तन ह यह रीजनिंग का पहला कुस्तन चार सब्द दिये गए है यदि सभी सब्दों को एक सब्द को उसके अनुसार व्यवस्तित किया जाए वर्णान करम में व्यवस्तित किया जाए तो तीसरी इस्तान पर कौन सा सब्द आएगा पहले इस्तान पर क्या होगा इसमें सब्द को तो पी इसमें भी है इसमें भी है इसमें भी है जब हैं ऊ-ऊ-ऊ तो यूवाला ये तीन नम्मर और ये चार नमर उसने ये क्या पूछा तीसरे पर क्या होगा तो दूसरा option सही हो जाएगा और अगर यह वो क्रम पूछता कि क्रम क्या होगा तो 4, 1, 2, 3 यह उसका क्रम हो जाएगा ठीक है दूस्तूं नेक्स्ट कुस्टन पर चलते हैं अगला कुस्टन है यह कुस्टन दिया है नमलेकित मैं कि एक तरफ दिये गए दोनों सब्दों के वीच एक निश्चे संबंद है और समानपात के दूसरी तरफ एक सब्द दिया गाया है जबकि दूसरा सब्द दिये गए विकल्पों में से इस प्रकार प्राप्त किया जाना है जिससे दोनों संबंद द दिए गए जोड़े के सब्दयों के बीसम समझाने का नहीं था अगला कुस्चन है ये अपके स्क्रीम के उपर ये रहा दे गए प्रिशन का उत्तर देने के लिए अच्छरों अंकों और प्रतीकों की निम्लिकत व्यस्ताकों ध्यान पूर्वग पड़े यदि उपरोगत अनुकरम का प्रतेक प्रतीक एक अच्छर से बदल दिया जाए जा गिनना क्या है अनुकरम में कितनी अच्छर होंगे अपनको अच्छर देखना है ठीक है तो अनुकरम का प्रतीक प्रतीक एक अच्छर बनता यानि प्रतीक है वो भी एक अच्छर बनता आगे दिया गया है प्रतीक अंक एक नए प्रतीक के रूपर यानि अंक प्रतीक बनत वख बने गा कोई भी इच्छर बनेगा यह प्रतीक है यह अच्छर बनेगा यह पुणसा प्रतीक है और नहीं है ओ अब गिनना है आपको तो देखो एसे एक दो, ती, चार, पांच, छे, अब इसको गिनना है, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदरा, पंदरा, और सोला, यतने हो गए, सोला, तो कौनसा अप्शन सही हो जाएगा, ना सोला वाला अप्शन सही हो जाएगा, थ्री, नम्मर पर अपनको सोला दिया है, तो यह अप्शन ना सही हो जाएगा, ठीके दूस्तो, अगले कुस्तन पर चलते हैं, नेक्स्ट कुस्तन है, पता लगाएं कि कौनसी, पता लगाएं कि कौनसी अच्छर सरंकला दिये गई नियम का पालन करती है, सरंकला में निकटवर्ती अच्छरों के बीच में छोड़े जाते हैं, तो सराल पढ़ता है, अगड़ते हैं, तो थोड़ा सा कन्फ्यूई होते हैं, देखो, G, H, I, J, यानि दो, H और I, दो इनके बीच में पड़े, अब इसमें देखते हैं, J, K, L, M, यानि इसके बीच में क्या हो जाएगा, के बीच में क्या हो जाएगा, J, K, L, यानि K, L, यानि दो आ रहा है, M, N, O, P, N, O आ जाएगा इसके बीच में, Q, R, S, यानि Q, R आ जाएगा, यानि इनके बीच में दो दो हैं, अब इनके बीच में देख लेते हैं, J, K, L, यानि एक है, M, N, यानि एक है, O, P, यानि एक ह RS, यानि 2 है, 2 है, यानि यहाँ पे तो 1 था और यहाँ पे जाके कितने है, 2 है, तो यह सही नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि बरावर होना, उसने पूचा था इसमें, कि इस्तिरांक, यानि बरावर होना चाहिए, तो इसको देखें यासे, J, K, L, M, N, O, देखो यहाँ पे एक का यहाँ पे गयफ है, तो इनको नहीं माना जाएगा, यहाँ पे बरावर बरावर गयफ है, तो कौनसा अप्शन सही हो जाएगा, ना, दूसरा अप्शन सही हो जाएगा, पहला अप्शन सही हो जाएगा, ठीक है दूस्तों, अगला कुश्चन देखते हैं, नेक्स्ट कुश होती हूऀ ये सांस के ही काम आते है फेपणो के पास ही रहते है ये नली ठीक है तो ये फेपणों से संबंदित है सांस लेने की काम आते है पसलियां अलग हो जाती है गहाँ एक रोग है नेफ्रों अलग चीज है ठीक है अगला question है, नीचे चार सब्द दिये गए हैं, उनमें इसे तीन सब्द किसी तरीके से एक समान गोणवाले हैं, लेकिन कोई एक चौता सब्द उन तीन से भिन है, उनमें भिन और बन सब्द का पता लगा है, देखो, चत्तान गाटी दर्रा सक्री गाटी गाटी दर्रा और सक्री गाटी एक तरेकी की ऐसी होती है जैसे एक दम से नीची होगी हाना, और चत्तान ऐसी होती है जैसे धीरे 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 अपन चड़ते जाओ उसमें, एक चोटी के रूमें होती है क्लिफ, हाना, और गाटी नहीं होती है गाटी दर्रा एकदम से नीचे होते हैं, एकदम से कटे हुए जैसे बराबर से प्लैन कोई जगह है, उसमें एकदम से दर्रा दिया गया हो, तो उस तरह एक ही रहती है, गाटी दर्रा एक जैसे होते हैं, सक्री गाटी या गाटी बोले हैं, सक्री होगी या बड़ी होगी, औ दरना भी उसी तरीके का रहता है नीचे चोड़ें उपर जाके एकडम चोटी सी बन जाती है उसकी है तो इस तरीके से अपना ये पूरा हुआ रीजिनिंग ठीक दोस्तों अगले पेपर में फिर मिलेंगे फिर मुलाकात होगी इस पर थोड़ी प्रॉब्लम्स आई थी स्क्रीन की ठीकिन कोई दिक्कत नहीं है अगली बार वो सही हो जाएगी उम्मीर है ठीके दोस्तों अपना ख्याल रखें टेक क्यार ठाइंक यू